Hello dear students, welcome to Magnet Brains. मैं संचिता जैन आप सभी की सोशल साइंस एजुकेटर आज के सेशन में लेके आई हूँ आप सभी के लिए क्लास टेंथ बोर्ड के लिए सामाजिक विज्ञान में राजनीति विज्ञान यानी कि पॉलिटिकल साइंस के चैप्टर नंबर टू संघवाद का अगला टॉपिक जो कि है संघीय व्यवस्था कैसे चलती है। इसके पहले हम ये चैप्टर दो से तीन पार्ट्स में जान चुके हैं, यानी कि इसके शुरुआती टॉपिक्स को हम पढ़ चुके हैं। और आज बारी आती है कि जो हमारे चैप्टर का नाम है संघवाद, उसके अनुसार संघीय व्यवस्था किसी भी देश में कैसे चलती है। जो देश अपने शासन के स्वरूप में संघीय शासन व्यवस्था को अपनाते हैं, उन देशों की शासन व्यवस्था कैसे चलती है। तो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जल्दी से जल्दी और ज्यादा से ज्यादा आज के सेशन को आप सभी लाइक कर दें, शेयर कर दें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे courses free of cost high quality education के साथ। जी हाँ, हमारे पास आपके लिए कई सारे top courses Hindi medium, English medium दोनों माध्यम में उपलब्ध हैं। सीबीएसई बोर्ड के साथ साथ MP board, UP board, Bihar board, Delhi board, Rajasthan board के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कंप्लीट कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। और अगर आपको ई बुक्स और ई नोट्स की भी आवश्यकता है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी गई है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। तो इतनी सारी अच्छी बातों के साथ और आपके लाइक शेयर के साथ शुरू करते हैं आज का ये सेशन जो कि है संघीय व्यवस्था कैसे चलती है। तो संघीय व्यवस्था कैसे चलती है उसके पहले फिर से एक बार जान लेते हैं कि संघवाद होता क्या है। वैसे तो मैं आपको पिछले वीडियोस में काफी डिटेल में सारी चीजें बता चुकी हूँ, एक बार फिर से बता देती हूँ कि संघवाद या संघीय व्यवस्था उसे कहा जाता है जब किसी देश में शक्तियों का विभाजन हर स्तर पर होता है। जैसे कि केंद्र स्तर पर शक्तियों का विभाजन अलग है, अलग-अलग राज्य सरकारों के पास राज्य स्तर पर उसकी शक्तियां अलग हैं, ठीक है। और उसके बाद भारत में एक और व्यवस्था करी गई है पंचायती राज स्तर की, यानी कि स्थानीय निकाय पर, स्थानीय स्तर पर, लोकल लेवल पर भी शक्तियों का विभाजन किया गया है ताकि हर स्तर की सरकार अपने अपने स्तर पर अपने स्थान का शासन बहुत अच्छे से चला सके। ऑल राइट, ये बात हो गई कि संघवाद होता क्या है। अब ये व्यवस्था चलती कैसे है, भारत में पहले क्या-क्या हुआ था। तो भाई जैसा कि हम सभी जानते हैं कि भारत 1947 में आजाद हुआ और उसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हो गया और हमारा देश एक गणतंत्र देश बन गया। अब भारत में कई सारी भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते हैं।
जिस प्रकार से कई सारे धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, कई सारी जातियों के लोग रहते हैं, ठीक उसी प्रकार से कई सारी भाषाओं को बोलने वाले लोग रहते हैं। और जितनी भी भाषाओं को बोलने वाले लोग हैं, आप वर्तमान में देखें, प्रेजेंट का भारत का नक्शा उठा करके देखें तो अलग-अलग स्टेट की अलग-अलग एक भाषा है, ठीक है। यानी कि हर राज्य में कोई ना कोई भाषा आवश्यक रूप से बोली ही जाती है। अब जब इस देश में इतनी सारी भाषाई विविधता है, यानी कि लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी है कि हर जगह अलग-अलग भाषा को बोलने वाले लोग रहते हैं, ठीक है, तो भाई कम्युनिकेशन का माध्यम होता क्या है? एक भाषा, संचार का माध्यम, बातचीत का माध्यम, भावनाओं को समझने का माध्यम होता क्या है? भाषा होता है। अब जगह, जब अगर आप किसी दूसरे राज्य में जाते हैं, दूसरे स्टेट में जाते हैं और उनको आपकी भाषा नहीं आती और उन्हें आपकी भाषा नहीं आती, ठीक है, दोनों को एक दूसरे को एक दूसरे की भाषा नहीं आती है, तो क्या होगा बताइए, क्या होगा? क्या एक दूसरे को समझ पाएंगे? नहीं समझ पाएंगे। जब भी एक व्यक्ति भाषा के आधार पर एक दूसरे को नहीं समझ सकता तो पूरे देश का शासन फिर कैसे चलाया जाएगा? क्योंकि प्रॉब्लम है क्या? भाषा, और भाषा ही सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि कम्युनिकेशन का एकमात्र साधन सबसे बड़ा क्या है? भाषा है, ठीक है। तो अब क्या हुआ, उस दौरान भारत में भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग करी गई कि जहां जो भाषा बोली जाती है उस आधार पर राज्य बनाए जाने चाहिए। पहले क्या था, पहले सब एक थे, ठीक है, लेकिन भाषा के आधार पर राज्य नहीं बने थे। जो मैंने आपको सबसे पहले प्रॉब्लम बताई कि एक जगह के लोग दूसरी जगह के लोगों की भाषा को नहीं समझ पाते, तो लोगों ने क्या डिमांड रखी कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन करा जाए। जैसे कि हम बात करें पहले गुजरात और महाराष्ट्र, दो राज्यों की बात करें तो दोनों मिले हुए थे, बाद में इनको भाषा के आधार पर अलग किया गया। मराठी भाषी लोगों के लिए महाराष्ट्र राज्य की स्थापना करी गई, ठीक उसी प्रकार से गुजराती भाषी लोगों के लिए गुजरात राज्य की स्थापना करी गई। बात आ रही समझ में कि किस तरीके से भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन की मांग जो है चालू हुई थी कि हमारे देश में राज्यों का फिर से गठन होना चाहिए और आधार क्या होना चाहिए, भाषा होनी चाहिए, उसका बेस क्या होना चाहिए, लैंग्वेज होना चाहिए, ठीक है। चलिए तो अब उसको समझते हैं, भाषाई राज्य, ठीक है। अब यहां पर आपको एक नक्शा दिखाई दे रहा होगा भारत का, ठीक है, लेकिन यहां पर आप देखें तो ये कब का नक्शा है, सन 1947 का भारत है। कब का भारत है भाई, गौर से देखें इस नक्शे को तो ये है 1947 का भारत है, ठीक है। अब देखो भाई यहां पर क्या दिखाई दे रहा है, ये जो भाग है यहाँ का, ठीक है, जहां पर कई सारी लाइन है, ये, ये वाला जो भाग है वो कौन सा भाग है? ये है पाकिस्तान का भाग है। पाकिस्तान में क्या क्या आया है ध्यान से सुनिएगा। संपूर्ण सिंध, बलूचिस्तान, उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत, पंजाब और बंगाल के बृहत्तर भाग और बहावलपुर स्टेट। ठीक है, कई सारे भाग जो हैं किसमें शामिल हैं, यहाँ आप देखें तो यहाँ से जो बात आती है ये किसका भाग है, ये है यहाँ से यहाँ तक का, ये जो लाल रेखा के उस पार है, ये जो लाल रेखा के उस पार हमें भाग दिखाई दे रहा है वो है भाई पाकिस्तान का भाग है। फिर आप देखें, फिर आप देखें कि यहाँ पर राज्य जो है उस समय स्पष्ट रूप से हमें नहीं दिखाई दे रहे। ठीक है, कहीं राजपूताना लिखा है, यानी कि ये अलग-अलग रियासतों के नाम लिखे हैं भाई। कहीं अलीगढ़ लिखा हुआ दिखाई देगा आपको, तो क्या अलीगढ़ नाम का कोई राज्य है? क्या लगता है आपको अलीगढ़ नाम का कोई राज्य है? नहीं है भाई, अलीगढ़ तो एक राज्य में स्थित शहर का नाम है। ठीक है, तो ये जो भारत का नक्शा है अभी वर्तमान नक्शे से मैच नहीं करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि तब तक जो है अलग-अलग राज्य नहीं बनाए गए थे। ठीक है, क्लियर हो रही है बात? तो अब देखें भाई, ध्यान से देखिएगा। अब ये भारतीय देशी राज्य हैं, जो डॉटेड लाइन आपको दिखाई दे रही है, इस तरीके की लाइन आपको दिखाई दे रही है, ये वाली, ये डॉटेड लाइन, ये देखें आप, ये जो क्षेत्र है ये क्या है? देसी रियासतें हैं, भारत के देशी राज्य हैं जो उस समय तक भारतीय भारत भारत में शामिल नहीं हुए थे। देशी रियासतें अलग थी और वे अपना स्वतंत्र शासन चाहती थी। उन्हें ये भी बात कही गई थी कि जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया तो देशी रियासतों को ये स्वतंत्रता भी दी गई थी कि आप चाहें तो भारत में शामिल हो सकते हैं, आप चाहें तो पाकिस्तान में शामिल हो सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। लेकिन फिर एंट्री होती है किसकी? पटेल साहब की, यानी कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की। उनने क्या किया? उनको एकीकरण का जनक कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि जितनी भी देशी रियासतें थी उन्होंने उन सारी रियासतों को भारत में मिलाने का काम किया था, सबको एक करने का काम किया था। इसीलिए इसीलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्म दिवस 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने देसी रियासतों का एकीकरण किया था और सबको भारत में मिलाया था। ऑल राइट, तो ये जो जितना भी आपको क्षेत्र दिखाई दे रहा है, ये डॉटेड जो एरिया है वो किस चीज का है? ये देसी रियासतों का क्षेत्र है भाई। ठीक है, राजपूताना रियासत है, बड़ौदा देखें आप, यहाँ पे देखें भाई, मैसूर देखें, ये सब हैदराबाद, ये सब पहले रियासतें हुआ करती थी। ठीक है, चलिए अब आते हैं हम यहाँ पर।
तो अब जब एक देश में कई सारी भाषा को बोलने वाले लोग हों, अलग-अलग जगह निवास करते हों, तो दिक्कत तो होगी ही। तो भाषा के आधार पर जब राज्यों के पुनर्गठन की मांग उठी तो भाषा के आधार पर प्रांतों का गठन हमारे देश की पहली और एक कठिन परीक्षा थी कि हम भाषा के आधार पर कैसे अलग-अलग प्रांतों का यानी कि अलग-अलग स्टेट्स या राज्यों का गठन करें। ये हमारे सामने एक बहुत ही कठिन समस्या थी। उसके बाद देखें तो नए राज्यों को बनाने के लिए कई पुराने राज्यों की सीमाओं को बदला गया। ठीक है, अब भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्य बनाने थे तो उनकी सीमा को निर्धारित किया गया कितनी सीमा में कितने लोग रहते हैं जो इस भाषा को बोलते हैं, वहां से उस राज्य की सीमा निर्धारित करी गई। तो नए राज्यों को बना, बनाने के लिए कई पुराने राज्यों की सीमाओं को बदला गया। और जब एक भाषा के आधार पर राज्यों के निर्माण की मांग उठी तो राष्ट्रीय नेताओं को डर था कि इससे देश टूट जाएगा। ठीक है, जब भाषा के आधार पर मांग उठी कि भाई हमें तो अपना राज्य भाषा के आधार पर चाहिए, तो जो हमारे राजनेता थे, राष्ट्रीय नेता थे, उनको ये डर था कि अगर भाषा के आधार पर हमने अलग-अलग राज्य बना दिए तो सारे राज्य अलग हो जाएंगे। हर एक राज्य, हर एक राज्य के व्यक्ति क्या डिमांड करेंगे कि हम अलग हैं, हमें हर चीज अलग चाहिए। अभी तो भाषा के आधार पर सिर्फ राज्य बनाने की बात कर रहे हैं, फिर हर राज्य को अपनी अपनी सब चीजें अलग चाहिए। ऐसे तो पूरा एक भारत देश एक नहीं रहेगा, पूरा देश टूट जाएगा, ये डर था। ठीक है, क्लियर हो रही है यहां तक की बात। फिर क्या होता है, केंद्र सरकार ने कुछ समय के लिए राज्यों के पुनर्गठन को टाला। शुरुआत में तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने टाला कि नहीं भाई, अगर हम भाषा के आधार पर राज्यों को बनाते हैं, राज्यों की सीमा भाषा के आधार पर निर्धारित करते हैं तो पूरा देश टूट जाएगा, इसलिए वो कुछ समय तक इस बात को टालते रहे कि नहीं हम ऐसा नहीं करेंगे। ठीक है, परंतु अब ध्यान से सुनना, परंतु हमारा अनुभव बताता है कि देश ज्यादातर मजबूत और एकीकृत हुआ है। अभी नए भारत की हम बात करें, ये रहा भाई नया भारत, ठीक है, नए भारत का नक्शा है ये। तो हम बात करें तो देखो भाई हर क्षेत्र में अलग-अलग भाषा बोली जाती है। राजस्थान में राजस्थानी बोली जाती है, गुजरात में गुजराती बोली जाती है, महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है। बात आ रही समझ में? साउथ के अपन बात करें तो कहीं मलयालम बोली जाती है, कहीं तमिल बोली जाती है, तो कहीं तेलुगु बोली जाती है, उड़ीसा में उड़िया बोली जाती है। ऐसे अलग-अलग राज्यों में, पहाड़ी राज्यों में कई सारी पहाड़ी बोलियां हैं वो बोली जाती है, यानी कि भाषा के अलावा कई सारी बोलियां हैं कि एक राज्य में उसकी भी कई बोलियां बोली जाती हैं। जैसे हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में कौन-कौन सी बोलियां बोली जाती हैं? मालवी बोली जाती है, निमाड़ी बोली जाती है, बघेलखंडी बोली जाती है, अवधी बोली जाती है, ब्रजभाषा बोली जाती है और बुंदेलखंडी, बघेलखंडी, ऐसी कई सारी तमाम भाषाएं बोली जाती हैं।
ठीक है, यानी कि एक राज्य के अंदर भी हमें बोलियों में विविधता दिखाई देती है, डायलेक्ट डाइवर्सिटी दिखाई देती है लिंग्विस्टिक डाइवर्सिटी के अलावा। ठीक है, तो इसी वजह से पहले के नेताओं को उस समय ये डर था कि अगर भाषा के आधार पर हमने देश का निर्माण किया, भाषा के आधार पर अलग-अलग राज्य बांटे, तो भाई तबाह हो जाएगा, देश टूट जाएगा। लेकिन हम वर्तमान समय की बात करें तो बाद में क्या हुआ, भाषा के आधार पर ही राज्यों का निर्माण हुआ। लेकिन हम अभी की बात करें तो हमारा अनुभव ये बताता है कि हमारा देश ज्यादा मजबूत और एकीकृत हुआ है। क्यों? क्योंकि जिस भाषा को बोलने वाले लोग जिस राज्य में रहते हैं वो हंसी खुशी रहते हैं, एकदम सुखी संपन्न रहते हैं, सारी चीजों को समझते हैं। और भाई रही बात कि एक दूसरे की भाषाओं को समझने का, तो एक प्रैक्टिकली अगर अपन बात करें, बाकी चीजों से हटके एक प्रैक्टिकली हम बात करें, तो हिंदी और अंग्रेजी दो भाषाएं ऐसी हैं जिनको ऑलमोस्ट सभी समझ लेते हैं। जैसे अपन साउथ के राज्यों में जाओ, दक्षिणी राज्यों में जाओ, तो भले ही वहां हिंदी ना समझे लेकिन वहां के लोग अंग्रेजी को समझ लेते हैं। तो भाषा जो है बैरियर नहीं बनी। जो पहले डर था कि भाषा जो है एक बैरियर बन जाएगी कम्युनिकेशन के लिए, फिर तो और ज्यादा बातचीत होगी ही नहीं, लोग, लोग भावनाओं को समझेंगे ही नहीं, सिर्फ अपने अपने राज्य को प्राथमिकता देंगे, अपने अपने स्टेट को प्रायोरिटी देंगे। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि दो भाषाएं ऐसी हैं, हिंदी और अंग्रेजी, जो ऑलमोस्ट भारत के सभी हिस्सों में बोली जाती हैं, सभी उनको समझ ही लेते हैं। ठीक है, क्लियर हो गई बात। चलिए, तो प्रशासन भी, हमारा एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम भी पहले की अपेक्षा ज्यादा सुविधाजनक हुआ है। और कुछ राज्यों का गठन भाषा के आधार पर ही नहीं, ध्यान से सुनिएगा, भाषा के आधार पर जरूर राज्य के पुनर्गठन की मांग उठी थी और भाषा के आधार पर राज्यों का निर्माण किया भी गया, लेकिन कुछ राज्यों का गठन सिर्फ भाषा के आधार पर ही नहीं बल्कि उस राज्य की संस्कृति यानी कि कल्चर, भूगोल यानी कि ज्योग्राफी और नृजातीयता की विविधता को रेखांकित एवं महत्व देने के लिए किया गया है। क्लियर हो गई बात। तो क्या हमें भारत वर्तमान में टूटा हुआ दिखाई देता है? नहीं दिखाई देता, पहले की अपेक्षा और एकीकृत दिखाई देता है। क्लियर? चलिए अब बात करते हैं भाषा नीति के बारे में, लैंग्वेज पॉलिसी के बारे में। तो देखें, भारत के संघीय ढांचे की दूसरी परीक्षा भाषा नीति को लेकर हुई। पहली तो बात यह हुई थी, संघीय ढांचे की सबसे बड़ी परीक्षा यह थी कि अगर भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्निर्माण किया जाएगा तो क्या होगा, देश टूट सकता है। दूसरी परीक्षा क्या हुई कि भारत के संघीय ढांचे की दूसरी परीक्षा भाषा नीति को लेकर हुई थी कि किस भाषा को प्रायोरिटी दी जाए, किस भाषा को, किन किन भाषाओं को संविधान में दर्जा दिया जाए। इतनी सारी भाषाएं हैं। ठीक है, फिर क्या हुआ देखते हैं। तो भारत में किसी एक भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा ना देकर क्या भारत की कोई भी नेशनल लैंग्वेज है? क्या कहते हो? क्या भारत की कोई राष्ट्रभाषा है? नहीं है। ठीक है, आपको लगता होगा कि हिंदी हमारे देश की राष्ट्रभाषा है, जी नहीं, इसीलिए नहीं है क्योंकि अलग-अलग राज्य में अलग-अलग भाषाएं बोली जाती हैं और भाषा के आधार पर भेदभाव उत्पन्न ना हो, इसीलिए भारत में किसी भी एक लैंग्वेज को, किसी भी एक भाषा को नेशनल लैंग्वेज यानी कि राष्ट्रभाषा का दर्जा ना देकर हिंदी और अन्य 21 भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है। अनुसूचित भाषा, ठीक है, जिनको किसमें ऐड किया गया है आप जानते हैं क्या? क्या कहते हो, किस कोई जानता है? अनुसूचित भाषा भारत के संविधान में कुल कितने शेड्यूल हैं, कुल कितनी अनुसूची हैं, यह है आपका होमवर्क। ठीक है, आप 10th बोर्ड के स्टूडेंट हैं, आपका ये होमवर्क है कि आपको ये पता करना है कि भारत के संविधान में टोटल कितने शेड्यूल हैं, कितनी अनुसूची है और भाषा को, भाषाओं को किस अनुसूची में, किस शेड्यूल में दर्जा दिया गया है। ठीक है, तो अब सुनिए, तो भारत में किसी एक भाषा को राष्ट्रभाषा का दर्जा ना देकर हिंदी और अन्य 21 भाषाओं को, यानी कि टोटल 22 भाषाओं को किसका दर्जा दिया है? अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया है। अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया है। ऑलराइट, ऑल क्लियर। चलिए अब देखें अगली बात क्या कही है। अंग्रेजी को, अंग्रेजी को राजकीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई है। जी हाँ, राजकीय भाषा, ना कि राष्ट्रीय भाषा। तो अंग्रेजी को राजकीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई है, विशेषकर गैर हिंदी भाषी प्रदेशों को देखते हुए। अब अंग्रेजी को राजकीय भाषा का दर्जा क्यों दिया गया है? ताकि जो गैर हिंदी भाषी प्रदेश हैं, जिन प्रदेशों में, जिन स्टेट में हिंदी नहीं बोली जाती है, ना वो हिंदी, हिंदी को समझ पाते हैं, तो उनकी सुविधा के लिए अंग्रेजी को राजकीय भाषा का दर्जा दिया गया है। यानी कि जितने भी राजकीय काम होते हैं, जितने भी काम सरकारी होते हैं, वो सभी किस भाषा में होते हैं भाई? वो सभी इंग्लिश लैंग्वेज में, यानी कि अंग्रेजी भाषा में होते हैं। ठीक है, और इसी के साथ सभी राज्यों की मुख्य भाषा का विशेष ख्याल रखा गया है। ठीक है, क्योंकि हिंदी समेत बाकी की 21 भाषाएं, यानी कि टोटल 22 भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है। ऑलराइट, बात आगे समझ में, कैसे भाषाई राज्यों का निर्माण हुआ और कैसे अलग-अलग लैंग्वेज को संविधान में जोड़ा गया। क्लियर? तो भाई इसी बात पर जल्दी से एक बार फिर से आप सभी लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तेजी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। ऑलराइट, चलिए चलते हैं।
देखें, अब हिंदी को राजभाषा माना गया। क्या कहा गया है? हिंदी को राजभाषा माना गया, पर हिंदी सिर्फ 40% भारतीयों की मातृभाषा है, यानी कि हिंदी सिर्फ 40% भारतीयों की मातृभाषा है। मातृभाषा किसे कहते हैं? जो हम अपने घर में पैदा होते ही सीख लेते हैं, ठीक है। हमारे घर में जो भाषा बोली जाती है बच्चा उसी को सीख जाता है, यानी कि मातृभाषा। तो हमारे भारत देश की हम बात करें तो हिंदी को 40% लोग बोलते हैं, 40% लोगों की मातृभाषा है। इसीलिए अन्य भाषाओं के संरक्षण के अनेक दूसरे उपाय भी करे गए, यानी कि हर एक भाषा को इंपॉर्टेंस दी गई है। क्लियर? फिर उसके बाद क्या बात आती है? केंद्र सरकार के किसी पद का उम्मीदवार, ध्यान से सुनिएगा, अब अब एक बहुत अच्छी बात आने वाली है। केंद्र सरकार के किसी पद का उम्मीदवार इनमें से किसी भी भाषा में परीक्षा दे सकता है। जो 22 भाषाएँ भारतीय संविधान के अनुसूचित, अनुसूचित भाषाओं का दर्जा 22 भाषाओं को दिया गया है, उन 22 भाषाओं में से किसी भी एक भाषा में केंद्र सरकार के पद का कोई भी कैंडिडेट या उम्मीदवार उसमें परीक्षा दे सकता है। ठीक है, बशर्ते उम्मीदवार इसको विकल्प के रूप में चुने। ऑलराइट, जैसे आप कोई सेंट्रल गवर्नमेंट का कोई भी एग्जाम देते हैं और आपको लैंग्वेज चूज करने के लिए कहा जाता है, तो आप इन 22 भाषाओं में से किसी एक भाषा को चुन सकते हैं कि हमारे परीक्षा का माध्यम ये लैंग्वेज होगी। ठीक है, हम इस मीडियम में अपनी, अपना एग्जाम देंगे। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात? चलिए फिर केंद्र राज्य संबंध जान लेते हैं इसको भी, क्या है केंद्र राज्य संबंध। तो देखें, सत्ता की साझेदारी की संवैधानिक व्यवस्था वास्तविकता में कैसा रूप लेगी, यह ज्यादातर इस बात पर निर्भर करता है कि शासक दल और नेता किस तरह इस व्यवस्था का अनुसरण करते हैं। अब हमने जाना है कि भाई संघवाद के तहत केंद्र सरकार की अलग शक्तियां हैं, राज्य सरकार के पास अपनी अलग शक्तियां या पावर्स हैं। ठीक है, फिर उसके बाद पंचायत स्तर पर पंचायतों को भी उनकी अपनी शक्तियां दी गई हैं। अब सबके पास अपनी अपनी शक्तियां तो हैं, पर क्या इसके बावजूद केंद्र और राज्य यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच कोई संबंध होता है क्या? ठीक है, इसको जानना है। तो भाई हम सत्ता की साझेदारी के बारे में पढ़ ही चुके हैं। सत्ता की साझेदारी, पावर शेयरिंग क्या कहता है कि यानी कि सभी में सत्ता का बराबरी से विभाजन होना चाहिए ताकि किसी भी प्रकार का विवाद या झगड़ा उत्पन्न ना हो। ठीक है, जिसको हम चैप्टर नंबर 1 में पढ़ भी चुके हैं।
तो सत्ता की साझेदारी की संवैधानिक व्यवस्था वास्तविकता में कैसा रूप लेगी, यह ज्यादातर इस बात पर निर्भर करता है कि शासक दल और नेता किस तरह इस व्यवस्था का अनुसरण करते हैं। यानी कि सत्ता की साझेदारी की जो व्यवस्था है, सत्ता का समान रूप से हर स्तर में विभाजन की जो बात है, उसको हमारे नेता या हमारी पॉलिटिकल पार्टीज, ठीक है, या हमारे शासक दल किस प्रकार से उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। फिर देखें, काफी समय तक हुआ क्या, बहुत लंबे समय तक हमारे यहाँ एक ही पार्टी का केंद्र और अधिकांश राज्यों में शासन रहा था। पहले की हम बात करें, अभी तो बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी हमें दिखाई देती है कि अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग पार्टी का हमें रूल दिखाई देता है, शासन दिखाई देता है। लेकिन पहले काफी लंबे समय तक जिस पार्टी की सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट में थी, उसी पार्टी की सरकार काफी सारे स्टेट में थी, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट में भी थी, तो कहीं कोई दिक्कत ही नहीं थी। यानी कि केंद्र और राज्य एक दूसरे से बहुत अच्छे से संबंध रखते थे, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट सारे राज्यों पर ध्यान रखती थी, सारे स्टेट्स पर ध्यान रखती थी। अब अगर आप इमेजिन करें और सोचें या प्रैक्टिकली अपने नजरिए से उसको देखने की कोशिश करें तो आपको दिखाई देगा कि जैसे मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट में किसी भी अन्य पार्टी की सरकार है, ठीक है, कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी जो है रूल कर रही है, शासन कर रही है, और अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकार है, तो केंद्र सरकार उन राज्यों पर विशेष ध्यान देगी जिन राज्यों में उनकी सरकार है, उस राजनीतिक दल की, उस पॉलिटिकल पार्टी की सरकार है, ठीक है। तो पहले क्या हुआ कि काफी समय तक हमारे एक ही पार्टी का केंद्र और अधिकांश राज्यों में शासन रहा। इसका व्यवहारिक मतलब क्या निकल के आता है? इसका व्यवहारिक मतलब यह हुआ कि राज्य सरकारों ने स्वायत्त संघीय इकाई के रूप में अपने अधिकारों का प्रयोग नहीं किया। अब राज्यों को अलग शक्तियां तो दी गई हैं, इस लाइन को समझने की कोशिश करना, ये लाइन क्या कहती है, संघीय विभाजन या सत्ता की साझेदारी क्या होती है, ठीक है, ध्यान से समझना इसको। ये हो गया आपका केंद्र स्तर या केंद्र सरकार, ठीक है, और यहां पर जो है अलग-अलग राज्य सरकार है, ठीक है, अलग-अलग राज्य हैं ये, ठीक, क्लियर। अब यहां पर जो है केंद्र सरकार में मान लो किसी ए नाम की पार्टी की सरकार है, ठीक है। अब यहाँ पे कई सारे राज्य दिए गए हैं, इन राज्यों में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकार है। मान लो इसमें बी है, इसमें सी है, इसमें ए है, इसमें भी ए है, ठीक है, इसमें क्या है मान लो डी है, इसमें भी सी है और इसमें भी मान लो ए है, ठीक है, ऐसे मान लेते हैं। तो आप देखें कि केंद्र सरकार केंद्र सरकार में पॉलिटिकल पार्टी ए है और अन्य राज्यों में कोई दूसरी सरकार है, तो जिन राज्यों में पॉलिटिकल पार्टी ए की सरकार है, ठीक है, एक ही सरकार है, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और केंद्र सरकार उन पर पूरा ध्यान देगी। जबकि अलग-अलग स्टेट में अगर अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकार है तो हो सकता है कि थोड़ी बहुत ऊंच नीच हो जाए। अब पहले क्या था, पहले क्या था कि ऑलमोस्ट अधिकांश राज्यों में एक सी ही सरकारें हुआ करती थी, इक्का दुक्का में मान लो कि अलग-अलग है। अब जब राज्यों के पास वही सरकार है जो सरकार केंद्र में बैठी है, तो राज्य क्या करते थे, राज्य अपनी शक्तियों का फायदा नहीं उठाते थे। यहाँ पर वही बात कही गई है कि राज्य सरकारों ने स्वायत्त संघीय इकाई के रूप में अपने अधिकारों का प्रयोग नहीं किया। स्वायत्त संघीय इकाई के रूप में, क्योंकि उनके पास खुद के अधिकार हैं, वो पूरी की त-, पूरी, पूरी तरह से किस पर डिपेंड रहे, केंद्र पर ही डिपेंड रहे, जबकि उनके पास अपनी अलग शक्तियाँ हैं। लेकिन जब से अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज की सरकारें आई, तो सभी स्टेट जो है, सभी स्टेट गवर्नमेंट जो है, सभी राज्य सरकारें जो हैं, खुद पर ही डिपेंड और अपनी शक्तियों का प्रयोग भी करती हैं। ठीक है, तो ये होती है बात भाई पावर शेयरिंग की। ठीक है, लेकिन राज्यों को ये समझना चाहिए कि भले ही आपके ऊपर केंद्र सरकार में वही पॉलिटिकल पार्टी है जो आपकी है, ठीक है, जो सत्ता आपके पास है वही सत्ता उनके पास है, लेकिन हमें अपनी अपनी पावर्स का उपयोग अलग-अलग करना चाहिए, ये संविधान के द्वारा दी गई है आपको पावर्स। ठीक है, फिर अब देखो, जब केंद्र और राज्य में, जब केंद्र और राज्य में अलग-अलग दलों की सरकारें रहीं, ठीक है, अब सुनना, तो केंद्र सरकार ने राज्यों के अधिकारों की अनदेखी करने की कोशिश करी। वही बात मैंने आपको बताई कि केंद्र में मान लो ए पॉलिटिकल पार्टी है, यहां पर बी है, राज्य में सी है, डी है, ठीक है, किसी में फिर से बी है, किसी में फिर से सी है, और मान लो किसी राज्य में ए ही है। ठीक है, तो क्या किया, केंद्र और राज्य में जब अलग-अलग दलों की सरकारें रहीं तो केंद्र सरकार ने राज्यों के अधिकारों की अनदेखी करने की कोशिश करी कि हम क्यों देखें, हमारी पॉलिटिकल पार्टी का नेता तो वहां है ही नहीं, हमारी पॉलिटिकल पार्टी की सरकार तो वहां है ही नहीं। उन दिनों उन दिनों केंद्र सरकार अक्सर संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग करके, अब ध्यान से सुनिएगा, जब अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग सरकारें हुआ करती थी, अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी की सरकारें हुआ करती थी, तो केंद्र सरकार यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट अक्सर संवैधानिक प्रावधानों का दुरुपयोग करके विपक्षी दलों की राज्य सरकारों को भंग कर देती थी, उनकी सरकार को ही खत्म कर देती थी। ठीक है, क्यों? क्योंकि भाई हमारी सरकार नहीं है उधर। फिर ये क्या था? यह संघवाद की भावना के प्रतिकूल काम था कि भाई विपक्षी दल की दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की सरकार अगर स्टेट में है तो हम उस सरकार को खत्म कर देंगे, भंग कर देंगे। ये क्या है? ये भी सही बात नहीं है, संघवाद की भावना के प्रतिकूल है, ठीक है, अपोजिट है।
और 1990 के बाद से यह स्थिति काफी बदल गई और इस अवधि में देश के अनेक राज्यों में क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ। इस अवधि में देश के अनेक राज्यों में क्या हुआ? क्षेत्रीय दलों का उदय हुआ, यानी कि अलग-अलग राज्य के अंदर भी कई सारे क्षेत्रीय दल बन गए। बात आ रही समझ में? ठीक है। फिर यही दौर केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत का भी था। यही दौर जब केंद्र में कोई दूसरी सरकार है, राज्य में कोई दूसरी सरकार है, तो केंद्र सरकार जो है संघवाद की भावना के अपोजिट जाके संघ, उस राज्य की सरकार को भंग कर देती थी। और वही समय किसका था? वही समय था केंद्र में गठबंधन की सरकार का दौर था। अब भैया आप पूछेंगे कि गठबंधन क्या कहलाता है, कोई बताएगा? कोई बताएगा कि गठबंधन आखिर होता क्या है? गठबंधन यानी कि जब बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी मिलकर के साथ में सरकार बना लें तो उसे क्या कहा जाता है? गठबंधन कहा जाता है। तो यही दौर केंद्र में गठबंधन सरकार की शुरुआत का भी था। चूँकि किसी एक दल को लोकसभा में स्पष्ट बहुमत नहीं था, अगर लोकसभा चुनाव में किसी भी पार्टी को स्पष्ट मेजोरिटी नहीं मिलती है, ठीक है, सबको टूटे फूटे वोट मिलते, किसी को कितने, किसी को कितने, किसी को कितने, ज्यादा वोट कहीं नहीं दिखाई देते, स्पष्ट बहुमत नहीं दिखाई देता है, तो पार्टियाँ क्या करेंगी? जो पार्टियों के नेता रहेंगे वो कहेंगे कि आ जाओ भाई सरकार मिलके बनाते हैं, ठीक है। तो जब स्पष्ट बहुमत नहीं मिला तो इसलिए प्रमुख राष्ट्रीय पार्टियों को क्षेत्रीय दलों समेत अनेक पार्टियों का गठबंधन बनाकर सरकार बनानी पड़ी पिछले दौर में। ऑल राइट, चलिए यहाँ तक की बात क्लियर, यहाँ तक कोई डाउट, कोई क्वेश्चन? बढ़ा जाए फिर आगे चले, चलिए। <coughs> अब इससे क्या हुआ, जब बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलके अपनी एक गठबंधन सरकार बनाने लगी, अपनी एक साझा सरकार, साझी सरकार बनाने लगी, तो क्या हुआ? यहाँ से देखो भाई, इससे क्या होता है, सत्ता में साझेदारी और सरकारों की स्वायत्तता का आदर करने की नई संस्कृति पनपी। गठबंधन की सरकार का एक फायदा इधर पे हमें दिखाई देता है, ठीक है। कैसा फायदा दिखाई देता है कि सत्ता की साझेदारी, कि हर व्यक्ति को ऊपर की सत्ता में शामिल किया गया है, हर पॉलिटिकल पार्टी के नेता को शामिल किया गया है, एक बात। दूसरी बात, सरकारों की स्वायत्तता का आदर करने की, यानी कि जब अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी आ रही हैं और क्षेत्रीय दल भी आ रहे हैं, क्षेत्रीय दल आ रहे हैं, यानी कि अलग-अलग स्टेट के दल उसमें शामिल हो रहे हैं, अलग-अलग स्टेट की क्या बोलते हैं, उसको पार्टी शामिल हो रही है, पॉलिटिकल पार्टी शामिल हो रही हैं, तो सब एक दूसरे की भावनाओं का आदर करेंगे। बात आ रही है समझ में? सब एक दूसरे की राजनीतिक पार्टी का आदर करेंगे, एक दूसरे के सिद्धांतों का आदर करेंगे। तो जहाँ से गठबंधन सरकार की शुरुआत पिछले दौर में हमें दिखाई देती है, वहीं से सत्ता में साझेदारी और सरकारों की स्वायत्तता का आदर करने की नई संस्कृति का स्वरूप भी हमें दिखाई देता है। ऑलराइट, चलिए आगे की बात करते हैं। तो इस प्रवृत्ति को सुप्रीम कोर्ट के एक बड़े फैसले से भी बल मिला। इसको भाई सुप्रीम कोर्ट ने भी स्वीकार किया, यानी कि जो दिल्ली में हमारा सर्वोच्च न्यायालय है उसने भी इसको स्वीकार किया और इस फैसले के कारण राज्य सरकार को मनमाने ढंग से भंग करना, अब ध्यान से सुनिएगा कहां ट्विस्ट आता है, कनेक्ट करना पिछले वाली स्लाइड से इसको। इस फैसले के कारण जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हाँ ये बात सही है, गठबंधन सरकार बननी चाहिए, ठीक है, तो इस फैसले के कारण क्या हुआ कि राज्य सरकार को मनमाने ढंग से भंग करना, खत्म करना केंद्र सरकार के लिए मुश्किल हो गया। क्योंकि अब क्या था, अब केंद्र सरकार में हर एक पॉलिटिकल पार्टी है, क्योंकि आपने गठबंधन की सरकार बनाई है, सबने मिलके सरकार बनाई है। अब कैसे आप उस स्टेट की सरकार को भंग कर सकते हो? क्योंकि पहले क्या था कि केंद्र में कोई दूसरी सरकार बैठी है। ध्यान से सुनिएगा, पहले क्या था, पहले क्या था, ध्यान से सुनिएगा, पहले ये भाई केंद्र है, ठीक है, केंद्र में पॉलिटिकल पार्टी एक ही सरकार है, ठीक। उसके बाद इधर मान लो राज्य में बी की सरकार है, इधर सी की सरकार, इधर डी की सरकार, इधर ई की सरकार, इधर एफ की सरकार है, ठीक है। ये सब क्या है, ये सब भाई राज्य है, ठीक है। तो अब क्या था, केंद्र सरकार राज्य सरकारों को भंग कर देती थी। और बाद में क्या हुआ, बाद में क्या हुआ उसको ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। बाद में जो है, बाद में क्या होता है, बाद में होता है कि पॉलिटिकल पार्टी ए बैठी है केंद्र में, ठीक है, मान लो, लेकिन स्पष्ट मेजोरिटी नहीं मिल रही, तो अब कितनी कितनी पार्टी बैठेंगी केंद्र में? केंद्र में जो है अब ए भी बैठेगी, बी भी बैठेगी, सी भी बैठेगी, डी भी बैठेगी, ई भी बैठेगी, एफ भी बैठेगी, सारी। ये क्या है भाई, ये केंद्र में बैठी हुई है सबकी सब, गठबंधन की सरकार है ये, ठीक है। और राज्य में भी क्या है भाई, राज्यों की हम बात करें तो राज्य में भी क्या है, राज्य में A B C D E F सब बैठे हैं भाई, सब बैठे हैं, ठीक है। तो क्या फिर केंद्र सरकार जो है राज्यों की सरकार को भंग कर सकती है? नहीं, क्योंकि जिन पॉलिटिकल पार्टी की सरकार स्टेट में है, राज्य में है, वही तो सब गठबंधन की सरकार बना के केंद्र में बैठी हैं, ऊपर बैठी हैं, दिल्ली में बैठी हैं।
क्लियर हो गई बात? तो अब जो है इस फैसले के कारण राज्य सरकार को मनमाने ढंग से भंग करना केंद्र सरकार के लिए मुश्किल हो गया। पहले क्या करती थी केंद्र सरकार? इन सब पार्टियों को, इन सब सरकारों को खत्म कर देती थी, ठीक है कि नहीं भाई, भंग करो, हमारी पॉलिटिकल पार्टी है ही नहीं, ठीक है। तो साम दाम दंड भेद किसी ना किसी तरीके से कर देती थी, लेकिन फिर कुछ नहीं हो पाया क्योंकि ये सब आपस में मिल गए भाई, सब मिल गए। इन्होंने क्या बना ली? गठबंधन की सरकार बना ली। क्लियर है यहाँ तक की बात? अब देखो भाई, अब कहानी में क-, आ, किस प्रकार का मोड़ आता है। तो देखें, इस प्रकार आज संघीय व्यवस्था के तहत, इस प्रकार आज संघीय व्यवस्था के तहत सत्ता की साझेदारी संविधान लागू होने के तत्काल बाद वाले दौर की तुलना में ज्यादा प्रभावी है। क्या बात कही गई है? जो आज संघीय व्यवस्था है, तो संघीय व्यवस्था के तहत सत्ता की साझेदारी संविधान लागू होने के तत्काल बाद वाले दौर की तुलना में आज के समय में ज्यादा प्रभावी हमें दिखाई देती है। देखो भाई, कोई भी चीज जब अपन भी नहीं शुरू करते, अपने घर में भी शुरू करते हैं, या फिर आप पढ़ाई ही शुरू करें, एक स्टूडेंट है उसने नई नई पढ़ाई चालू करी है, नई नई पॉलिटी पढ़ना उसने चालू करी है, तो शुरू में तो दिक्कत होगी ना, फिर धीरे धीरे जो है उसको चीजें समझ में आने लगी, अच्छा इसको ऐसे डील करना है, ऐसे पढ़ना है, ये ये होता है। तो ठीक उसी तरीके से हम देश की बात करें कि देश में जब कोई भी चीज नई चालू होती है, ठीक है, ये शुरुआती दौर था सत्ता की साझेदारी का, तो शुरुआती दौर में कठिनाइयाँ आई, लेकिन धीरे-धीरे जब चीजें देखी, प्रैक्टिकली उनको सीखा, किसके क्या रिजल्ट निकल के आते हैं, तो उसके बाद हम अच्छे से काम करने लगते हैं और उस चीज को समझने लगते हैं, और वही बनाया गया कानून, वही बनाया गया नियम बाद में हमें एक सकारात्मक परिणाम या पॉजिटिव रिजल्ट के रूप में दिखाई देता है। ऑलराइट, क्लियर यहां तक की बात? चलिए अब देखो भाई, गठबंधन सरकार होती क्या है, एक बार और अच्छे से इसको डिटेल में समझते हैं। गठबंधन सरकार, ठीक है, तो जब एक से अधिक राजनीतिक दलों के द्वारा, एक से ज्यादा पॉलिटिकल पार्टीज के द्वारा सरकार बनाई जाती है, तो उसे क्या कहा जाता है? उसे गठबंधन सरकार कहते हैं। एक से अधिक राजनीतिक दलों के द्वारा मिलकर बनाई गई सरकार गठबंधन सरकार कहलाती है। देखो भैया, आओ दिखाती हूं आपको गठबंधन सरकार। ये देखें भाई, एक कुर्सी आपको दिखाई दे रही है, कुर्सी पे एक नेताजी बैठे आपको दिखाई दे रहे हैं, और कुर्सी के जितने भी सपोर्ट सिस्टम है वो सब अलग-अलग नेताओं के रूप में, जितने भी पाए हैं कुर्सी के, वो सब अलग-अलग नेताओं के चेहरों के रूप में दिखाई दे रहे हैं। और इन सब नेताओं ने, ये सब अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टीज के हैं, इन सब नेताओं ने मिलकर एक गठबंधन की सरकार बना ली है और अपना एक नेता इन्होंने चुन लिया है। ये क्या है? ये देखो भाई, गठबंधन सरकार की मशाल जल चुकी है। ठीक है, क्लियर हो गई बात?
ठीक है, तो जब कई सारे राजनीतिक दल, कई सारी पॉलिटिकल पार्टीज मिलके अपनी एक सरकार बना लेती हैं तो उसे क्या कहा जाता है? गठबंधन सरकार कहा जाता है। ठीक है, चलिए अब जानते हैं अनुसूचित भाषाएँ। अभी अपन ने देखा था भाषा के आधार पर राज्य का पुनर्गठन किया गया था और हिंदी समेत 21 भाषाओं को अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया गया था। ठीक है, तो वे भाषाएँ जो सवाल मैंने आपसे पूछा था, जो होमवर्क मैंने आपको दिया था, उसका आंसर आपको यहाँ मिल जाएगा। वे 22 भाषाएँ जिन्हें भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में रखा गया है, अनुसूचित भाषाएँ कहते हैं। क्या बताया गया है? वे 22 भाषाएँ जिन्हें भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में रखा गया है। किस अनुसूची में? आठवीं अनुसूची में रखा गया है, उसे कहते हैं अनुसूचित भाषाएँ। ठीक है, तो किस शेड्यूल में रखा गया है? आठवें शेड्यूल में रखा गया। और टोटल कितनी अनुसूची है? टोटल कितने शेड्यूल हैं भारतीय संविधान में? 12 हैं और आठवीं अनुसूची में रखा गया है। ऑलराइट, चलिए, तो ये बात हो गई गठबंधन सरकार की और अनुसूचित भाषाओं की। यहां से आपसे सीधा सवाल पूछा जा सकता है कि गठबंधन सरकार किसे कहते हैं। फिर यहां से कई तरीके के सवाल बन सकते हैं। ठीक है, कितनी भाषाओं को संविधान की अनुसूचित भाषाओं का दर्जा दिया गया है? 22 भाषाएं। ठीक है, फिर किस अनुसूची में रखा गया है? आठवीं अनुसूची में रखा गया है। और टोटल कितनी अनुसूचियां हैं? बाईस, सॉरी बारह अनुसूचियां हैं। क्लियर? चलिए, अब भाषाई राज्य क्यों, बात ये उठती है। तो देखें, हर राज्यों की अपनी राजभाषाएं हैं। ठीक है, हर राज्य की अपनी अपनी राजभाषा है। राज्यों का अपना अधिकांश काम अपनी राजभाषा में ही होता है। अब भाई जिस राज्य में जो भाषा बोली जाएगी, ठीक है, तो उस राज्य के जो प्रतिनिधि हैं, जैसे कि जनता है, जनता के बीच में से ये कैंडिडेट चुना जाता है। भाई चुनाव में जो प्रत्याशी खड़ा होता है, उम्मीदवार खड़ा होता है, उसी राज्य का खड़ा हुआ है, उसी क्षेत्र का खड़ा हुआ है, उसे भी वही भाषा आती है और वही जीत करके देश की पार्लियामेंट में या राज्य की विधानसभा में जाकर आपको रिप्रेजेंट करेगा। बात आ रही है समझ में? तो हर व्यक्ति कैसे उस भाषा को समझ पाएगा, क्योंकि वो भाषा जानता है, दूसरी भाषा को कैसे समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। ठीक है, तो राज्य की अपनी राजभाषा है और राज्य का अपना काम अपनी राजभाषा में ही होता है, क्योंकि वही के कैंडिडेट चुन के वहां पर बैठे हैं, तो उसी लैंग्वेज में काम होगा। ठीक है, जैसे कि भाई अपन बात करें कि मराठी भाषा कोई जानता है, यानी महाराष्ट्र की बात करें, मान लो कि महाराष्ट्र में मान लो मराठी भाषा में ही काम होता है, और अगर अपन कहें कि महाराष्ट्र में गुजराती भाषा में काम होने लगे तो नहीं होगा। ठीक है, क्यों नहीं हुआ? भाई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि हम जहां काम कर रहे हैं वहां वही भाषा बोली जाती है, हमें वही समझ में आती है, हम क्यों दूसरी भाषा को इसमें लेके आएंगे, कामकाज की भाषा में लेके आएंगे। क्लियर?
तो संविधान के अनुसार सरकारी कामकाज की भाषा के तौर पर अंग्रेजी का प्रयोग कब से चालू हुआ था? अंग्रेजी का प्रयोग एक तरीके से कहा जाए तो 1965 में बंद हो जाना चाहिए था, क्योंकि पहले तो भाई अंग्रेजों की सरकार थी, वो तो चलाते थे अंग्रेजी में काम, तो कायदे से 1965 तक बंद हो जाना चाहिए था जब हमारा देश संभल चुका था, ठीक है। पर अनेक पर अनेक गैर हिंदी भाषी प्रदेशों ने मांग की कि अंग्रेजी का प्रयोग जारी रखा जाए। गैर हिंदी भाषी प्रदेश यानी कि जहां पर हिंदी ना वहां के लोग बोल पाते थे ना समझ पाते थे, उन्होंने कहा कि नहीं भाई, ना हम हिंदी बोल पाते हैं ना हम समझ पाते हैं, हमें तो भाई भाषा का माध्यम सरकारी कामकाज में क्या चाहिए, इंग्लिश ही चाहिए, अंग्रेजी ही चाहिए। ऑलराइट, तो संविधान के अनुसार सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में इंग्लिश का प्रयोग, अंग्रेजी का प्रयोग 1965 में बंद हो जाना चाहिए था, लेकिन जो गैर हिंदी भाषी प्रदेश थे, वे राज्य जहां पर हिंदी भाषा नहीं बोली जाती थी, नहीं समझ में आती थी, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अंग्रेजी में ही सरकारी कामकाज होना चाहिए। ऑलराइट, फिर तमिलनाडु ने क्या किया? तमिलनाडु में तो इस मांग ने उग्र रूप भी ले लिया था कि नहीं भाई, जो है अंग्रेजी ही माध्यम रहेगी राजकीय भाषा का। केंद्र सरकार ने हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी को राजकीय कामों में प्रयोग की अनुमति देकर इस विवाद को सुलझाया कि ठीक है, हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में सरकारी काम होगा। ठीक है, यानी कि सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में हिंदी के साथ साथ अंग्रेजी का प्रयोग भी जारी रखा जाएगा। क्लियर है यहां तक की बात? क्या कहते हो? ठीक है, तो भाषाई राज्य क्यों बनाए गए? क्योंकि अपने अपने राज्य के अलग अलग भाषा है और हर राज्य उसी भाषा में अपना सरकारी कामकाज देख पाता है। चलिए, अनेक लोगों का मानना था कि समाधान से अंग्रेजी भाषा अभिजन को लाभ पहुंचेगा। जो अंग्रेजी को ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं, अंग्रेजी ही बोलते हैं, उनको ज्यादा लाभ पहुंचेगा। ठीक है, फिर राजभाषा के रूप में हिंदी को बढ़ावा देने की भारत सरकार की नीति बनी हुई है कि हिंदी को ज्यादा बढ़ावा देना चाहिए, ऐसी हमारी भारत की गवर्नमेंट की नीति बनी हुई है। पर बढ़ावा देने का मतलब ये नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, हिंदी को बढ़ावा बिल्कुल दिया जाता है। जैसे कि हम बात करें कि अभी काफी सारे वर्षों से एक डिमांड उठ रही है कि भारत को भारत बोला जाए, इंडिया नहीं बोला जाए। तो इसी तरीके से हिंदी भाषा को बढ़ावा देने की नीति बनी हुई है, लेकिन हिंदी भाषा को बढ़ावा देने का मतलब ये कतई नहीं है कि केंद्र सरकार, अब ध्यान से सुनिएगा, कि केंद्र सरकार उन राज्यों पर भी हिंदी को थोप सकती है जहां लोग कोई और भाषा बोलते हों। ठीक है, हिंदी को बढ़ावा देना है लेकिन उन राज्यों पर हिंदी भाषा को हमें थोपना नहीं हो जिन राज्य जिन राज्यों के लोग हिंदी भाषा को नहीं समझ पाते हो, नहीं बोल पाते हो, नहीं लिख पाते हो। ठीक है, तो भारतीय राजनेताओं ने इस मामले में जो लचीला रुख अपनाया कि भाई हम हिंदी और अंग्रेजी दोनों को जो है सरकारी कामकाज की भाषा बनाते हैं, इसी तरीके से काम चलेगा, यानी कि लचीला व्यवहार अपनाया कि हाँ भाई ऐसा नहीं कि जो व्यक्ति, जो राज्य हिंदी भाषा को नहीं समझ पाते, नहीं बोल पाते, नहीं लिख पाते, तो हम उन पर हिंदी को थोपें। तो भाई लचीला कैसे कि भाई हम थोड़े लिबरल होके काम करेंगे, सबकी समझ में आना चाहिए, ठीक है। तो भारतीय राजनेताओं ने इस मामले में जो लचीला रुख अपनाया, उसी से हम श्रीलंका जैसी स्थिति में पहुँचने से बच गए। श्रीलंका कहाँ से आया? चैप्टर नंबर वन से आया। चैप्टर नंबर वन में क्या पढ़ा था? सत्ता की साझेदारी। दो एग्जाम्पल पढ़े थे। कौन से एग्जाम्पल? एक पढ़ा था हमने बेल्जियम के बारे में और एक पढ़ा था हमने श्रीलंका के बारे में। तो बेल्जियम ने तो समझदारी दिखाई थी, डच भाषा और फ्रेंच भाषा को बराबरी से अधिकार दे दिया था, ठीक है, सत्ता का बंटवारा दोनों में कर दिया था। लेकिन श्रीलंका ने क्या किया? श्रीलंका में सिंहली भाषा को बोलने वाले लोग ज्यादा थे, तमिल भाषा को बोलने वाले लोग कम थे। तो सिंहली भाषा को ही, सिंहली भाषा बोलने वाले लोगों को ही सारे अधिकार सौंप दिए थे। तो वहाँ पर विवाद बना था, विवाद बना हुआ है। लेकिन भारत ने क्या किया? भाषा के आधार पर राज्यों का बंटवारा किया, सभी भाषा को प्राथमिकता दी और सरकारी कामकाज की भाषा के रूप में हिंदी और अंग्रेजी को अपनाया, जो कि सबकी समझ में आता है, ठीक है। तो हम किससे बच गए? श्रीलंका जैसी स्थिति में पहुँचने से बच गए, क्योंकि श्रीलंका में तो भैया दो भाषा को बोलने वाले लोग रहते थे, सिंहली और तमिल, और इधर भारत में भाई आप गिन नहीं पाएँगे, इतनी सारी भाषाओं के अंदर बोलियाँ भी आपको मिलेंगी। चलिए, क्लियर है यहाँ तक की बात? तो इस तरीके से जो है भारत में भाषाई आधार पर राज्यों का जो निर्माण किया गया, पुनर्गठन किया गया, वो बहुत ही सकारात्मक कदम था और इससे हमारे देश में और ज्यादा एकता दिखाई देती है। और इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। तो इनमें से 22 भाषाओं को संविधान के आठवें अनुच्छेद में अनुसूचित भाषाओं की लिस्ट में रखा गया है और अन्य भाषाओं को अनुसूचित भाषा कहा जाता है, ठीक है। तो संविधान की आठवीं अनुसूची है, उसमें अनुसूचित भाषाओं की लिस्ट में रखा गया है और अन्य भाषाओं को अनुसूचित भाषा कहा जाता है। इस तरह से भाषाओं के मामले में भारत दुनिया का सबसे विविध देश है, यानी कि सबसे डाइवर्स देश है लैंग्वेज के मामले में, क्योंकि यहाँ पर कई सारी भाषाएँ बोली जाती हैं और हमारे देश के संविधान में 22 भाषाओं को अनुसूचित भाषा का दर्जा दिया गया है। चलिए इसी के साथ आज का ये सेशन यहीं पर खत्म होता है। तो हमने जाना कि भाषा के आधार पर भारत में राज्यों का पुनर्गठन कैसे किया गया और अलग-अलग भाषा को बराबर इंपॉर्टेंस देने के कारण भारत में कैसे एकता कायम रखी गई। ऑलराइट, तो जल्दी ही मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ अगले लेक्चर में। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ। अगर आप हमारे डेली के लाइव लेसन और रिकॉर्डेड लेसन से जुड़ना चाहते हैं, सारी चीजें उपलब्ध है मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform है। इसके अलावा अगर आप ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है, वहां से आप ई बुक्स और ई नोट्स दोनों अवेल कर सकते हैं। हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में उपलब्ध है। CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board के सिलेबस को कवर कराया जाता है। साथ ही साथ उन सारे स्टेट बोर्ड के सिलेबस को कवर कराया जाता है जहां पर NCERT का पैटर्न फॉलो होता है, क्योंकि हम पढ़ाते हैं आपको NCERT से। कई सारे स्पेशल कोर्सेज भी हमारे पास आपके लिए हैं, जैसे कि वैदिक maths, crash course, spoken English और इतने सारे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, फुल्ली ऑर्गेनाइज कंप्लीट कोर्स के साथ एकदम फ्री में आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। जी हाँ, यानी कि आपको एक भी रुपए का कोई भी शुल्क देने की आवश्यकता नहीं है। और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पर भी उपलब्ध है। आप हमें यहाँ भी फॉलो कर सकते हैं, यहाँ से भी सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.